कैसे हैं आप सब लोग?
हम लोग बहुत अच्छे हैं।
बहुत बढ़िया।
दिल्ली कैसा ट्रीट कर रहा है आपको, पहले तो ये बताओ।
दिल्ली तो तुगलक के समय से वो उस एक ही जैसा ट्रीट करता है, राजनीति होती है बस। और
अरे सर, दिल्ली में दिल लगता है
नहीं नहीं, कौन कहता है? जिसको राजनीति नहीं समझ में आती है उसको दिल्ली में दिल नहीं लगेगा।
अच्छा।
नहीं नहीं सर, मैं आपसे डिसएग्री करता हूँ।
अरे करते रहो, ये इसका बिजनेस है, इसका बिजनेस है।
अरे मैं ओरिजिनली दिल्ली का हूँ, इसलिए मेरे को तो दिल्ली बेस्ट लगती है।
एक बात बोले, एक, एक बात बोले दिल्ली में ओरिजिनली जो कहे कि ओरिजिनली मैं दिल्ली का हूँ, ये अपने आप में गलत है, सही नहीं है।
बॉम्बे भी लगती है ऑब्वियसली, मैं रहता जी।
ज्योग्राफिकली दिल्ली जब से माना गया है दिल्ली, तब से यहाँ लोग आते हैं जाते हैं। अब कुछ समय से लोग बस गए हैं। दिल्ली का ओरिजिनली कोई नहीं है।
नहीं नहीं, मतलब मेरे दाद के पेशावर के हैं।
तब फिर
मैं पंजाब और पेशावर का मिक्स हूँ।
ये तो पैदा दिल्ली में,
उसे फर्क नहीं पड़ता है। डीएनए कहाँ का है ये बता।
सर डीएनए हाफ पठान है, हाफ पंजाबी है।
बट अगर मैं आपसे कंपैरिजन पूछे हल्का सा कि मुंबई ज्यादा बेटर है या दिल्ली, आपको रहने
पूरा देश बेहतर है, इसमें हमको ना फंसाइए।
I think हर शहर की अपनी एक खूबसूरती होती है।
बिल्कुल।
हमारे लिए, मेरे लिए स्पेशली मुंबई बहुत अच्छा है, क्योंकि मेरी ज़िंदगी, मेरा सपना, मेरे लोग वहाँ बसते हैं। तो मुझे फिल्मों से, सिनेमा से प्यार है। मुझे उस शहर ने सब कुछ दिया है। मुझे इतने मेरे गुरु दिए हैं, मेरे प्यारे प्यारे भाई दिए हैं, मुझे काम दिया है।
प्यारी प्यारी बहनें दी, पूरा कर दो ना।
नहीं, वो बहन
बहन मटेरियल लगती हूँ मैं।
मैं भाई के लिए कह रहा हूँ।
भाई के लिए कह रहे हैं वो। इसी ने बोला था ना भाई है, मैं भाई हूँ।
भाई हैं।
सो, बस इतना सा ही फर्क है बम्बई और दिल्ली में सोच का।
सही कह रहे हो।
तो हम तो अच्छी सोच रखते हैं, देखो हम तो सीधा
सीधा भाई बहन, इससे बड़े तो कोई रिश्ता हो ही नहीं सकता।
ये अच्छे रिश्तों में विश्वास नहीं कर रहे हैं।
सर अब थोड़ी मूवी की बात करते हैं कि अगर मैं आपसे पूछूं या आप सबसे पूछूं कि why you chose this movie, कि मतलब आपने इतने सारे प्रोजेक्ट्स करे हैं, यही मूवी क्यों चूज करी आपने?
सबसे पहले तो मैंने इसलिए इसे चुना क्योंकि राकेश जी जो जो डायरेक्टर हैं, राकेश चतुर्वेदी, वो मेरे जूनियर हैं हम उनके बड़े भाई जैसे हैं।
जी।
अब उनसे ना कहा नहीं जा सकता है कि भाई मैं नहीं करूँगा, ये ज़रा संभव नहीं है। तो जब उन्होंने काफ़ी कुछ स्क्रिप्ट के बारे में, यानी एक मोटा मोटी उन्होंने जब बताया मुझे कि ऐसा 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 है, तो मुझे लगा कि ये तो इंटरेस्टिंग चीज़ है कि हम आ, ये पूरी फिल्म जो है ना ऐसी चीज़ पे ऐसी चीज़ को डील करती है कि हम जिस चीज़ पे विश्वास करते हैं उसी पे विश्वास नहीं है।
सही बात।
अब अगर आप देखिए आज की तारीख में तो हर आदमी भगवान को लेके ऐसी श्रद्धा उसके अंदर से पैदा होती है और वो दूसरे भगवान को गाली दे देता है। तो मेरी समझ में ये बात आई कि ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात कह रहा है कि भाई ये समझो कि भगवान पे अगर तुम्हारी आस्था और विश्वास है तो सब पे रखो। तो मूल रूप से हमको उसका कॉन्सेप्ट, उसका कंटेंट बहुत अच्छा लगा, तो हमने कहा कि करते हैं।
हम्म।
और फिर साथ में मथुरा में महीना भर रहना और सब लोगों के साथ, तो एक आउटडोर का अपना मज़ा होता है। वो भी एक इंटरेस्ट था कि बाहर रहेंगे एक महीना।
सर ये कंटेंट तो आपको अच्छा लगा, साथ साथ आपने कहा कि आपकी जिस जो ये मूवी लेके आपके पास आए थे वो आपके जानकार हैं, तो आप मना नहीं कर पाए। पहले कभी ऐसा हुआ कि आपके बहुत क्लोज कोई मूवी लेकर आए और कंटेंट एकदम घटिया, अब आप असमंजस में यार उसको मना करो तो करूँ कि
नहीं नहीं, पैसा मांग लेंगे, पैसा देगा कर लेंगे।
अच्छा।
पैसा बढ़ जाएगा।
हाँ हाँ हाँ, वो पैसा जो है दुगना तिगुना चरगुना की ये भाग जाए तो वो भाग जाता है।
अच्छा।
अच्छा, मना करने के तरीके हैं मतलब।
हाँ, यही तरीका है ना कि अगर अच्छा नहीं लग रहा है तो आप इतना पैसा मांग लेते हो कि वो अपने आप कहता है कि जी बजट में नहीं है, तो हम क्या करें, हम तो तैयार हैं करने को, आपका बजट नहीं है। यानी मूलतः सब लोग यही करते हैं, ऐसा नहीं है कि हम ही कर रहे हैं, ये भी ये, ये सब यही कर रहे हैं।
गिल्टी। <laughs>
और Rajniesh भाई, आपने 1920 के बाद फिर आपने ये पूरा डिफरेंट हो गया ये वाला है ना कि Ramleela 1920 हॉरर, तो आपने कैसे इस चीज़ को लिया कि
यार उसके बीच में ऑब्वियसली बहुत कुछ किया है, लेकिन आप भूल गए वजह तुम हो लीला वगैरह भी है। <laughs> बट ये Mandali, हाँ
बट ये Mandali जो कॉन्सेप्ट है वो बिल्कुल रीजनल जाके एकदम गांव में शूट करना, वहां वहां की डायलेक्ट पकड़ना, वो आपके पहले वाले काम से थोड़ा डिफरेंट रहा है ना, क्योंकि आपकी इमेज में भी रिच ब्रैट और वो बिजनेसमैन टाइप कुछ ऐसा क्लासी रोल सूट करता है।
या, या।
समझ रहे हैं? कम
सर मैं समझ गया हूँ आप क्या बोल रहे हैं। <laughs> जी, इसमें मेरे लिए सबसे इंटरेस्टिंग ये था कि मेरे मम्मी पापा जो हैं वो वहीं रहते हैं वृंदावन में, दिल्ली से वहाँ शिफ्ट हो गए थे।
अच्छा।
तो पापा की जस्ट डेथ हुई थी और मम्मी अकेले अब वृंदावन रहती हैं। तो मेरे लिए बहुत सबसे बड़ा लालच ये था कि मैं उनके पास एक महीना रह पाऊँगा। जब मथुरा शूट थी तो मैं रह रहा था वृंदावन में ही, जो कि 20 मिनट की दूरी पे है। और सेकेंडली जो स्क्रिप्ट थी राकेश भाई जब लेकर आए तो it was very, script was very interesting, क्योंकि है Ramleela है, लेकिन इसमें बहुत कुछ ऐसा है जो Ramleela करते हैं उन लोगों का पीछे का क्या है उसके ऊपर है। मतलब उनके एक्चुअली जब वो घर जाते हैं, जब वो राम का भेष उतारते हैं, लक्ष्मण का उतारते हैं, सीता उतारती है, या मतलब जो मेन महंत हैं वो उतारते हैं, तो उनका उनके घरों में क्या क्या चल रहा है और उनके साथ क्या क्या पॉलिटिक्स हो रहा है एक छोटे से शहर में, उसके बारे में ये कहानी है। तो बहुत मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगा। एंड I felt कि जो कमर्शलाइज किया गया है Ramleela को आजकल, उसको आ, मतलब उसके बीच बीच में जो ये कमर्शियल करने के लिए जो डांस होते हैं, जो अलग अलग आइटम सॉन्ग आ जाता है, तो उस, उन चीज़ों को टच किया है पिक्चर के अंदर। एंड I felt कि यार ऐसी चीज़ का मुझे हिस्सा बनना है। And the whole idea was to take it to festivals कि वो मतलब इंटरनेशनल, क्योंकि ये ऐसा सब्जेक्ट इंटरनेशनली फेस्टिवल्स में हमारे जो भी हमारे कल्चर को उठाए वो वो इंटरनेशनली फेस्टिवल्स में बहुत uh, नाम करता है। एंड then उन्होंने बताया कि ये हैं, तो इनको मैं एज एन एक्टर इसलिए जानता हूँ पहले से uh, क्योंकि दोस्त भी जानता हूँ, लेकिन एज एन एक्टर मैं जानता हूँ कि इनके अंदर फायर बहुत तगड़ी है। और मुझे पता चला कि सर हैं, then I knew कि जो मेन स्तंभ हैं जो मतलब you know she is I have never worked with her but I have seen her work. तो मुझे लगा कि जो पिलर्स हैं पिक्चर के अंदर, और फिर मेरा भी एक पिलर जो बन रहा है, तो मतलब वो मुझे इंटरेस्टिंग लगा कि राम सीता रावण जहाँ जहाँ बन रहे हैं वो बहुत बहुत अच्छा कहीं पे बैठेगा। एंड पॉलिटिशियन हूँ मैं, तो ऑब्वियसली वो लुक फिर जाती है।
वाइब है आपकी, वैसे देख के लगता है कि भाई बढ़िया।
नहीं तभी मैंने पहन लिया।
हाँ।
<laughs>
मिनिमम लग रहा है कि मर्सिडीज खड़ी है आपके नीचे।
हाँ।
हाँ, प्रोड्यूसर ने वही भेजी आज।
मर्सिडीज ही है, हाँ, मर्सिडीज ही है।
Aanchal, आपसे क्वेश्चन है मेरा, मैं आपके बारे में पढ़ रहा था कि आपने बचपन से ही काम करता है इंडस्ट्री में, आप you have been a child artist, right?
ji. Yes.
She is still a child artist, अभी भी चाइल्ड आर्टिस्ट हैं वो।
हाँ, अच्छा,
गुड फॉर मी, मैं बच्ची दिखती हूँ। एक्टिंग में जो करना होता है कर लेती हूँ, बड़ा है।
तो चाइल्ड आर्टिस्ट के बारे में इनफैक्ट अभी हम ये कहा जाता है कि यार बचपन में वो हिट कर जाते हैं, but once they are no more a child, career wise थोड़ा काम मिलना कम हो जाता है because stereotyping हो जाती है।
hmm. जी।
तो आपने वो फेस किया है, यहाँ तक आप कैसे पहुँचे हैं और ये Mandali भी कैसे पॉसिबल है आपके लिए, थोड़ा बताओ।
यार वो मैंने प्रॉब्लम फेस तो की है, विच इज़ वाई मुझे टीवी छोड़ना पड़ा था, क्योंकि जब मैं टीवी करती थी मेरे बचपन में डरा दिया जाता था कि अगर आप टीवी करते रहोगे तो आपको फिल्में नहीं मिलेगी, क्योंकि आपको उसी रोल में देख लिया जाता है। एंड uh, मैं इतनी डर गई, मैंने टीवी छोड़ दिया एंड मुझे ब्रेक लेना पड़ा क्योंकि मैंने टीनेज में छोड़ा था और मुझे एक ही जज्बा था, फिल्में करनी है, फिल्में करनी है, फिल्में करनी है। क्यों? क्योंकि ऐसा नहीं है कि मेरे लिए टीवी नीचे है, बिल्कुल भी नहीं। अब तो सारे ही मीडियम्स एक हो गए हैं, एक समान है। मुझे ना मेरे अंदर इतना कुछ है करने के लिए और देने के लिए कि मुझे एक ही कैरेक्टर में बस उसको सालों साल नहीं करना है। फिल्मों के थ्रू आप बहुत सारे कैरेक्टर्स प्ले कर सकते हो in very less span of time. तो जब मैंने टीनेज में टीवी भी छोड़ दिया, अब मैं जाती थी बड़ी बड़ी फिल्म्स के लिए, मीटिंग्स में जाती थी, they used to call me क्योंकि एक्टर अच्छी, ऑन स्क्रीन अच्छी दिखती है, बुलाते थे। जैसे ही मीटिंग में जाती थी, अच्छा ये तो बच्ची दिखती है, ये तो बहुत ही छोटी है। तो वो मैंने काफ़ी साल तक फेस किया अनटिल uh, घायल मिली। घायल में जब लोगों ने देखा कि नहीं अब ये बड़ी हो रही है, एक्टर तो है ही अच्छे, ऐसे जैसे लोग बोलते हैं। फिर उसके बाद साउथ में काम किया, तो जब साउथ में as a main lead I for the first time, I think वो परसेप्शन चेंज हुआ लोगों का कि no now she is growing, she is looking beautiful, and उसके बाद धीरे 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 तो लोग कंसिडर करने लग गए और वैसे ही Mandali केम माय वे.
अच्छा, तो what is more fun to do, TV या फिर फिल्म्स?
फन तो मेरे लिए इट्स एक्टिंग, या मतलब इट डज नॉट मैटर कि आप कौन से मीडियम पे हो, as long as I am on a set and there is camera in front of me, I am the happiest, that's all that matters.
Abhishek भाई, आप बड़ा जोश में लग रहे हो, मैंने अभी टीजर देखा था और पूरे रोल में घुसे हुए हो आप। सो, आपके लिए कैसे आपने वो अडेप्ट किया रोल जो आपका है उसमें, और वो प्रोसेस क्या था, थोड़ा उसके बारे में बताओ यार। क्योंकि जैसे कहते हैं कि एक्टर्स बंद हो जाते हैं कमरे में, फिर प्रिपरेशन करते हैं उसकी, ऐसा कुछ हुआ था या फिर बस आप मतलब वो इनबिल्ट ही आ रहा था आपके अंदर?
देखो, जब आप राम जी की बात करते हो या लक्ष्मण की बात करते हो या रामलीला की बात करते हो या किसी छोटे शहर के किसी ऐसे इंसान की बात करते हो जो संघर्ष कर रहा है अपने जीवन में अपने सपनों तक पहुंचने के लिए, जो कि हम सब कर रहे हैं, आप तीनों भी वही कर रहे हो अपनी जगह पे बैठ के, हर इंसान ने वही किया है, मेरा किरदार भी वही कर रहा है, तो वो मेरे लिए होम ग्राउंड है। संघर्ष ही तो किया है मैंने पूरी शिद्दत से, बस जो मेरा एक एक्टिंग का और एक स्टार बनने का या एक हीरो बनने का जो सपना है, उसकी जगह मुझे वो मंडली का सपना था मेरा।
लेकिन घुसे कैसे ये
मेन आंसर तो दिया ही नहीं तूने,
हाँ, मेरे को मैं वही आप
ये नहीं बताए।
सारे जो रटे हुए थे आंसर वो बोल दिए।
नहीं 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 हम कई बार देखिए, मैं जो चीज़ आपको बता रहा हूँ आप उसको सुनने के लिए भी अगर तैयार होंगे, मैंने कहा कि वो चीज़ें हमें सीखने की ज़रूरत नहीं है, वो मेरे अंदर ऑलरेडी थी, नेचुरल।
हम तैयार हैं।
मैं जाता था और कर देता था, मुझे नहीं चाहिए थी तैयारी, मैं तो मौज कर रहा था।
अच्छा।
मेरे को पता है अगले सीन में मुझे क्या करना है, मुझे पता है अच्छा मुझे मंडली बांधनी है, मुझे इन लोगों को इकट्ठा करना है, मुझे ये करना, अच्छा मेरे मेरे काका इन्होंने मुझे रोक दिया, मुझे इनसे लड़ना है। तो वो जोश ऑलरेडी है ना मेरे में, वो जज्बा मैं जानता हूँ, उस जज्बे से मैं, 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 मैं जानकार है वो मेरा, तो मेरे लिए आसान था वो, कोई तैयारी नहीं की मैंने इसके लिए, बस दिल लगाया मैंने। और मैं मेथड एक्टर नहीं हूँ, कहीं से मेरी स्कूलिंग नहीं हुई है, मैं एफ टी I I नहीं गया हूँ, मैं एन एस डी नहीं गया हूँ। हाँ, मुझे थिएटर करने का मौका मिला नादिरा ज़हीर बब्बर जी के साथ एकजुट ग्रुप में, और वहाँ पे मैं दो ढाई साल रहा, वो मेरा एक कह सकते हो बेस है। और उसके बाद कुछ ऐसी तैयारी हो गया।
अच्छा Aanchal, आपकी और इनकी बड़ी टीजर में वो चल रही है भिड़ंत टाइप, लड़ रहे हो कि पैसा ही सब कुछ है एक तरीके से, सब कुछ है पता है, बट uh, क्या मुद्दा चल रहा है वो थोड़ा बताओ उस बारे में कि क्यों हो रही है आपकी लड़ाई और क्या इश्यूज के थ्रू आप गुजर रहे हो उसमें।
हाँ जी, करेक्ट। तो अ, जो मैं प्ले कर रही हूँ बंटी का किरदार, आप जब फिल्म देखोगे आपको रियलाइज होगा कि उसके ना बहुत शेड्स हैं। वो जैसे शुरुआत होती है और वो कैसे ढलती जाती है, और ये जो कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं अभिषेक, उनकी अहमियत क्या है बंटी की लाइफ में, विच इज़ वाई टर्बुलेंस होते हैं रिश्ते में और उसको जो स्टैंड लेना पड़ता है वो लेती है।
कभी कभी आपको ऐसा लग भी सकता है कि बंटी गलत है एंड पुरु राइट है जैसे वो प्ले कर रहे हैं, बट वो ही है, मैं चाहती हूँ कि आप ट्रेलर देखो, फिल्म देखो और आपको पता चलेगा कि क्या ये पैसे की लड़ाई थी या कुछ और थी।
पैसा या फिर सच्चा प्यार तो हो सकता है सच्चे प्यार की लड़ाई हो या ऐसा हो सकता है, मतलब हाँ।
कुछ भी हो सकता
नहीं, इन्होंने सच्चा प्यार जरा डिफाइन कीजिए।
सच्चा प्यार जिसे जिसमें पैसा इन्वॉल्व नहीं होता, जिसमें प्यार अ, पैसा इन्वॉल्व नहीं
अनकंडीशनल लव,
अच्छा, वो सच्चा प्यार है।
अनकंडीशनल लव।
अनकंडीशनल। हाँ
अरे ये तो मूर्ख करते हैं यार, ये तो मूर्खों का प्यार है, अनकंडीशनल।
मोहब्बत सर, मोहब्बत तो वही हुई ना।
बिना कंडीशन का कुछ हो ही सकता है।
नहीं सर,
सर आपको क्या लगता है वैसे?
सच्चा प्यार क्या होता है?
नहीं नहीं, ये सच्चा प्यार ये लोग बताएंगे ना, मेरे तो दिन चले गए यार।
सर लेकिन प्यार तो प्यार ही होता है, मतलब अगर हुआ हो तो,
ना ना, इस उम्र में आके समझ में आएगा प्यार।
तजुर्बा ही,
कहीं पहले भी हुआ हो तो।
तजुर्बा ही बता सकता है।
हाँ हाँ ट्रू
बिल्कुल सर, आपको तो एक्सपीरियंस
प्यार जैसी कोई चीज इस दुनिया में नहीं है, एग्जिस्ट ही नहीं करती है।
है ही नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करती, मतलब कटिंग चल रही है वैसे, मतलब
नहीं, आप जैसे जब प्यार बोलते हो ना, जब आप प्यार बोलते हो तो ऐसा लगता है कि कोई बहुत लेंदी सी चीज है। प्यार बहुत मोमेंट्री चीज है, क्षणिक है। एक क्षण आपको मिलता है, पता चलता है आपने छह महीना बिता दिया उस क्षण में। तो प्यार जो है आप छह महीने का नहीं है, प्यार वो उस मोमेंट का है और हम उसी मोमेंट के लिए सारा जीवन जीते हैं, क्योंकि प्यार जो है वो दुख से पैदा होता है, प्यार से दुख पैदा नहीं होता है, दुख से प्यार पैदा होता है।
सर कई बार प्यार से भी दुख पैदा हो जाता है।
होता है, बहुत बार होता
हाँ मतलब अब
वैसे तो यही होता है सर कि प्यार हो तो दुख ही दुख चल रहे जिंदगी में।
प्यार का मैं, मैं अलग, मेरे
हाँ नहीं नहीं बिल्कुल विचार, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल,
प्यार विलीन हो जाने का और मिल जाने का और प्यार ही हो जाने का नाम है। मुझे ऐसा लगता है कि जब आप किसी भी, आप किसी से प्यार करते हो, आप एक, एक कभी किसी सच्चे ऋषि मुनि को या सच्चे जोगी को जब आप जो कहते हैं ना, जो प्रभु की उसमें खो जाते हैं, अपना पूरा जीवन उसमें दे देते हैं या वही बन जाते हैं, तो उनका किसी और चीज़ से कोई वो नहीं रह जाता है, वो खुद वो हो जाते हैं और अब वो कुछ भी नहीं है, वो शून्य है।
वो प्यार थोड़ा ही है,
तो वो उसका प्रेम है।
वो प्रेम नहीं है, वो आस्था और विश्वास है।
या करेक्ट।
प्यार जो है भौतिक, यानी
नहीं नहीं, मैं, मैं प्रभु के साथ साथ, नहीं नहीं, मैं प्रभु के साथ साथ इंसानों पे आ रहा हूं।
अब वो तो जब ओ
नहीं नहीं हो गया ये।
नहीं नहीं,
हम लड़का लड़की की बात कर रहे हैं यहाँ पे भाई, लड़का
मैं मेटाफोरिकली,
अब आप प्रभु कहां से चले आए?
लड़की।
हम लड़का लड़की लड़का लड़का लड़की लड़की की बात कर रहे हैं,
क्या आपको उम्मीदें नहीं है?
हाँ मतलब जैसा भी हो, प्यार हो।
मतलब जैसा भी हो लेकिन प्यार।
तो अपनी बीवी से उम्मीदें नहीं है क्या? आप उनको, उनको उसमें बांधते हो कि आप ऐसा करोगे और वैसा करोगे?
नहीं है,
आपके प्यार में शर्तें हैं, आपका प्यार बंध रहा है हजार जगहों पे। प्यार करने का मतलब क्या साथ में रहना है, क्या शादी करके अब वो मेरी हो गई और अब मेरे ही पास बैठेगी और मेरे ही घर में रहेगी और मेरे ही हिसाब से चलेगी और मेरा ही कार्य करेगी, वो प्यार है क्या? है क्या प्यार?
नहीं हाँ खत्म हो जाएगा।
प्यार मैंने कर लिया, बात खत्म हो गई ना। मैं उससे सच्चे दिल से अगर किसी से प्रेम कर रहा हूं, मुझे किसी की भी जरूरत नहीं है ना उस चीज के लिए।
उसकी आज़ादी, उसका जीना, उसका जीवन, दो व्यक्ति जीवन में हमेशा अलग होते हैं, भिन्न होते हैं। हमारा जीवन एक बार मिलता है, दो बार नहीं मिलता, ख़त्म हो जाता है। सभी व्यक्तियों को अपना जीवन अकेले अकेले संपूर्ण अधिकार होता है उन्हें स्वतंत्रता से जीने का। जब आप स्वतंत्र होकर प्यार कर पाते हो, जब आप खुद से बाहर झांक कर उससे प्यार कर पाते हो, खुद को भूल कर उससे प्यार कर पाते हो, तो वन थाउजेंड परसेंट वो प्यार है।
स्वतंत्र प्यार क्या है यार, स्वतंत्र भी रहे और प्यार भी करें तो मतलब मेरा प्यार तो पूरे यानी मतलब शहर में।
सर ये इसका जो है अभी क्या है, नया नया प्यार है।
अच्छा।
हाँ, भावुक है, भावुक है। ये जो, ये बिल्कुल वैसा हो गया ओपन मैरिज, ओपन मैरिज, ये ओपन मैरिज की बात कर रहे हैं।
आप नहीं नहीं नहीं, देखो
हाँ, तो मतलब स्वतंत्र प्यार क्या होता है भाई? प्यार हुआ तो स्वतंत्र रहे ही नहीं।
हमारे प्यार में क्या प्रॉब्लम होती है? हमारे प्यार में वैचारिक मतभेद है एक दूसरे के साथ, क्योंकि हमारी उम्मीदें बहुत है एक दूसरे से। वो अपनी जगह पे सही है, वो एक नारी होने के नाते वो अपना घर चलाने के लिए सोच रही है, अब मेरा भला सोच रही है, अपने परिवार का सोच रही है, वो सोच रही है कि किसी तरह हमारा घर बने, मान सम्मान, वो पता नहीं क्या चीज़ देख रही है, वो घर बांध रही है, मैं Mandali बांध रहा हूँ।
हाँ।
दो अलग चीज़ें चल रही हैं, हो गया मतभेद। और अंत में जब प्यार होगा वो तब होगा जब वो अपने आप को तोड़ के बाहर निकलेगी और जब मैं अपने आप को तोड़ के बाहर निकलूंगा,
क्या बात है, ये बात सही है, ये बात मैं मान लेता हूं, ये बात मैं मान लेता हूं।
सर ऐसा लग रहा है आप अभी भी नहीं मान रहे, कुछ पंच मारोगे अभी। <laughs>
ये सर ने इसलिए बोला है ताकि अगला क्वेश्चन पूछो, इसका हो गया भैया।
इसको खत्म करो।
ला के जो है Mandali पे रोका है तो इसलिए हमने स्वीकार कर लिया है, वो एक मूल मुद्दा है।